रोको रोको मोदी जी, अरे रोको अपनी ठेली को, मुझे भी कटहल लेनी है। कैसे दिए हो कटहल का रेट लगाए हो, कितना रुपया किलो लगाए हो कटहल को, बता तो दो जरा, मेरे को भी एक किलो कटहल लेनी है। ले लो ले लो राहुल, जितनी भी लेना हो उतनी ले लो कटहल। कटहल सिर्फ तीस रुपया किलो है, कितनी लेना है बताओ, मैं कितनी कर दूं कटहल आपको। अरे मोदी जी कटहल कुछ ज्यादा रेट ना बता रहे हो, बताओ कल केजरीवाल बेचने के लिए आए थे तो पचास रुपया किलो कटहल दे रहे थे और तुम तो तीस रुपया किलो कटहल दे रहे हो, कुछ ज्यादा ही महंगी ना है तुम्हारी कटहल। अरे राहुल तुम भी कैसी बात कर रहे हो बताओ। अरे योगी जी जरा राहुल को समझाना, तीस रुपया ज्यादा होता है या पचास रुपया ज्यादा होता है बताओ। बोल रहे हैं कल केजरीवाल बेचने के लिए आए थे तो पचास रुपया किलो कटहल दे रहे थे और मैं तीस रुपया किलो कटहल दे रहा हूँ तो मुझे तीस रुपया किलो ज्यादा महंगी बता रहे हैं। इनको बता दो तो जरा, तीस रुपया ज्यादा होता है पचास रुपया ज्यादा होता है। अरे नहीं नहीं मोदी जी, अरे मेरी तो जबान फिसल गई थी। अरे तीस रुपया ज्यादा कोई थोड़ी होता है, पचास रुपया ज्यादा होता है। ठीक है ठीक है, मेरे को दो किलो कटहल कर दो। अभी मेरे को एक किलो कटहल लेनी थी, अब दो किलो कटहल कर दो, मैं तुमसे दो किलो कटहल लूंगा ताकि तुम हम तुम भी खुश रहो। ठीक है राहुल, अभी कर देता हूँ तुम्हारे लिए दो किलो कटहल। दो किलो कटहल का तुम्हारा हो गया साठ रुपया, तुम मुझे साठ रुपया दे दो और ये लो तुम्हारी दो किलो कटहल। अरे योगी जी अपने भी हाल चाल सुनाओ और तुम्हारी दुकान कैसी चल रही है, सब ठीक ठाक चल रही है ना? अरे क्या बताऊं मोदी जी मेरी दुकान के हाल चाल, सुबह से शाम तक बैठे रहता हूं दुकान पे। अगर मेरी दुकान की पाँच सौ रुपया की बिक्री होती है ना तो उसमें से तीन सौ रुपया तो उधारी वाले ही ले जाते हैं, और उधारी वाले भी साले ऐसे खा जाते हैं कि वो पैसे एक महीने की बजाय चार महीने, छः छः महीने, साल साल भर में पैसे ला के देते हैं। बताओ मैं दुकान का सामान कैसे लाऊं, कैसे भरूं अपनी दुकान में सामान। जो नगद लेने वाला आता है उसके लिए भी सामान की पूर्ति नहीं हो पाती है। बताओ मोदी जी ये हाल है, तुम तुम्हारी कटहल के रेट कैसे चल रहा है और तुम कैसे हो, ठीक ठाक हो? तुम्हारी कटहल तो नहीं जा रही है उधारी में? अरे योगी जी तुम उधारी सामान क्यों दिया करते हो? मुझे देखो, मैं कभी भी उधारी नहीं देता हूँ, कोई सा भी सामान हो सब्जी का मैं कभी भी उधारी नहीं देता हूँ। मुझे आज का कल चाहिए ही नहीं, मुझे भले दो रुपया कम बेचे लेकिन मेरे को नगद चाहिए। और भाई लोगों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।